हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. आज मैं कबाड़ से जुगाड़ का एक वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बहुत सुंदर सुंदर DIY सिखाने वाला हूँ, जो कि कबाड़ से बने हुए कंटेनर हैं। ये वीडियो आपको बहुत पसंद आने वाला है। आप वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। ये मेरे सिस्टर का गार्डन है, उनका भी एक यूट्यूब चैनल है। उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। उनके चैनल पर आप ज़रूर विज़िट करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये एक वर्टिकल गार्डन है जो कि उन्होंने बॉटल से बनाया है। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर है और इनके गार्डन में आपको बहुत से DIYs के आइडियाज़ भी मिल जाएंगे, painting ideas भी मिल जाएंगे। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। देख सकते हैं ये एक पेंटिंग बनी हुई है, ये न्यूज़पेपर से उन्होंने बनाया था। देख सकते हैं ये एक और वर्टिकल गार्डन, ये भी बोतल से ही बना हुआ है और उन्होंने बहुत सुंदर पेंटिंग किया है। और पेंट करने के लिए उन्होंने बेस में ऑयल पेंट यूज़ किया है और उसके बाद जो पेंटिंग किया है उसके लिए फैब्रिक एक्रेलिक पेंट यूज़ किया है। देख सकते हैं डिज़ाइन आप देख सकते हैं, इस तरह की डिज़ाइन आप भी बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और देख सकते हैं कीली की सहायता से ये वॉल पर अटैच किए गए हैं। देख सकते हैं ये सभी बोतल से ही बने हुए हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं। जब बोतल में आप कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं तो बहुत ही सुंदर लगता है और इनमें प्लांट भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। बस आप एक बात का ध्यान रखिए कि बोतल में आप जब भी प्लांट ग्रो करें तो उसमें ढेर सारे छेद करें जिससे कि पानी बोतल में स्टोर ना हो। देख सकते हैं ये भी बोतल से ही बना हुआ है और बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसमें इन्होंने मनी प्लांट ग्रो किया है। बोतल को जब आप वॉल पर हैंग करते हैं तो वो और भी सुंदर लगता है। और ऐसे दो प्लांटर इन्होंने बनाए हैं और गेट के दोनों साइड में अटैच किए हैं। इसमें भी इन्होंने मनी प्लांट ही ग्रो किया है। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर पेंटिंग की है। मनी प्लांट बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और इस समय आप इसकी ढेर सारी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। कटिंग रेनी सीज़न में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। देख सकते हैं ये भी इन्होंने वेस्ट कंटेनर का ही यूज़ किया है और इसमें भी इन्होंने बहुत बढ़िया पेंटिंग की है। इसमें ये लक्की बैम्बू लगा हुआ है। ये दरअसल पानी में ग्रो होने वाला है, इसलिए ये थोड़ा कम ग्रो कर रहा है। ये पानी में अच्छे से ग्रो कर जाता है।
आप अगर ऐसी पेंटिंग करना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये रबर प्लांट है, वेरीगेटेड बनियन ट्री है, ये मेरे गार्डन में भी है और ये मिट्टी का क्ले पॉट है और इसमें इन्होंने हनी बी बनाया है। तो आप इस तरह के जो कंटेनर होते हैं, मिट्टी के गमले, उनमें भी आप पेंटिंग कर सकते हैं। और देख सकते हैं एक और वेस्ट कंटेनर, इसके लिए भी इन्होंने वेस्ट बॉटल का ही यूज़ किया है। ये सभी आपको किचन में इस तरह के डिब्बे आसानी से मिल जाते होंगे। इनमें मसाले वगैरह या फिर बिस्किट के डिब्बे, ऐसे बहुत सारे वेस्ट डिब्बे होते हैं, उनमें आप भी इस तरह से पेंटिंग करके बहुत ही सुंदर कंटेनर बना सकते हैं। और जब आप इस तरह के कंटेनर में प्लांट ग्रो करते हैं तो प्लांट की खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। और ये एक और वर्टिकल गार्डन, इसके लिए भी इन्होंने बोतल का ही यूज़ किया है। देख सकते हैं कृष्णा जी की बहुत ही सुंदर पेंटिंग इन्होंने किया है। और दूसरी बोतल में ये हिरन बनाया है इन्होंने। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, इनकी आर्ट बहुत ही सुंदर है। ये सभी बोतल में ही लगे हुए हैं, बोतल में ही इन्होंने पेंटिंग किया है। और देख सकते हैं ऐसे प्लांटर तो आपको मार्केट में भी नहीं देखने को मिलते हैं। और ये कुछ और DIY planter है, ये सभी पेंट के डिब्बे हैं, कुछ तेल के डिब्बे हैं। देख सकते हैं इन पर भी इन्होंने बहुत बढ़िया पेंटिंग की है। और देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ भी देख सकते हैं। प्लास्टिक कंटेनर में भी प्लांट बहुत बढ़िया ग्रो करते हैं, बस उनमें आपको थोड़ा सा पानी का ध्यान रखना पड़ता है। अगर आपसे ओवर वाटरिंग हो जाती है तो आप मल्टीपल छेद उसमें करें ताकि पानी बिल्कुल भी स्टोर ना हो। और इन कंटेनर के ऊपर भी इन्होंने कुछ कंटेनर हैंग किए हैं। देख सकते हैं इन्होंने बोतल के बहुत सारे DIYs बनाए हैं। ये एक और DIY, ये भी बोतल से ही बनाया है और इसमें इन्होंने डेविल्स बैकबोन की कटिंग ग्रो किया है। देख सकते हैं डेविल्स बैकबोन भी आप इस तरह की बोतल में ग्रो करके हैंग कर सकते हैं और दूर से ये बहुत ही सुंदर लगता है। एक और बोतल कंटेनर, इसमें इन्होंने रियो बनाया है और देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहा है।
एक और बोतल प्लांटर, और इस पर इन्होंने वारली आर्ट की है। वारली आर्ट बहुत ही आसानी से बन जाता है और जिस भी कंटेनर में आप ये बनाते हैं बहुत ही सुंदर लगता है। और ये भी बोतल के नीचे का हिस्सा है। ये बोतल थोड़ी सी बड़ी थी और इस पर इन्होंने ये स्पाइडर प्लांट ग्रो किए हैं। जब ये प्लांटर हैंग होता है और इस तरह से घूमता है तो बहुत ही सुंदर लगता है। ये एक और बोतल डीआईवाई देख सकते हैं, इन्होंने बोतल के बहुत सारे कंटेनर बनाए हैं। तो आप भी बोतल फेंका मत करिए, इस तरह से प्लांट ग्रो कर सकते हैं और थोड़ी बहुत पेंटिंग करेंगे तो वो कंटेनर वैसे भी बहुत ही सुंदर लगने वाला है। और ये है कैट शेप प्लांटर, ये भी बोतल से ही बना हुआ है और इस पर इन्होंने ये सेंसेवेरिया लगाया है। ये प्लांट मेरे भी गार्डन में है और मैंने इन्हीं के गार्डन से ये प्लांट लिया था। देख सकते हैं ये प्लांट भी सुंदर लगता है। और ये कबाड़ से बना हुआ फेस शेप प्लांट है। इसके लिए भी इन्होंने बड़े कंटेनर का यूज़ किया है, बड़े ऑयल कंटेनर का यूज़ किया है। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहा है और इस पर इन्होंने टर्टल वाइन ग्रो किया है। टर्टल वाइन कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। और ये एक लीटर के पेंट के डिब्बे हैं। देख सकते हैं इनमें भी इन्होंने बहुत बढ़िया पेंटिंग किया है। एक लीटर पेंट के डिब्बे में बहुत बढ़िया स्पेस होता है। लगभग सभी प्लांट आप इनमें बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ़िलहाल इनमें इन्होंने पर्सलिन और पोर्चुलाका ग्रो किया है और ये वीडियो मैं शाम को बना रहा हूँ, इसलिए इसमें फ्लावरिंग अभी नहीं हुई है। देख सकते हैं बहुत बढ़िया पेंटिंग किया है। ये वारली आर्ट है और ये आउल है। देख सकते हैं दो अलग डिज़ाइन में इन्होंने बनाया है। तो इस तरह की पेंटिंग आप भी बना सकते हैं। ये जो पेंट के डिब्बे होते हैं इनमें पर्सलिन और पोर्चुलाका बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। मैंने भी बहुत सारे कंटेनर में ये ग्रो किए हैं, आपके साथ भी वीडियो शेयर किया है। और ये ऑयल कंटेनर हैं जो बड़े तेल के डिब्बे होते हैं, इनमें भी इन्होंने बहुत बढ़िया पेंटिंग किया है। ये काफ़ी पुराना है, लगभग एक से डेढ़ साल हो चुके हैं, इसलिए इनमें थोड़ी सी जंग लगना स्टार्ट हो गया है। लेकिन देख सकते हैं कंटेनर बहुत ही सुंदर लगते हैं। जब ये बने होंगे तो बहुत ही सुंदर लग रहे होंगे। और इनमें भी इन्होंने पर्सलिन और पोर्चुलाका ही ग्रो किया है। जैसा कि मैंने आपको बताया है, शाम हो चुकी है, इसलिए इनमें फ्लावरिंग फ़िलहाल बंद हो चुकी है। जब इनमें फ्लावरिंग होती है तो ये कंटेनर बहुत ही सुंदर लगते हैं। और ये दही का डिब्बा है, देख सकते हैं इनमें भी इन्होंने प्लांट ग्रो किए हैं। सेंसेवेरिया प्लांट है और ये नर्सरी पॉट है, इनमें भी इन्होंने पेंटिंग किया है और इस पर इन्होंने सेंसेवेरिया ग्रो किया है।
इस तरह की पेंटिंग इन्होंने बहुत सारे कंटेनर में किया है, वो मैं किसी और वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, आप इनके चैनल पर ज़रूर विज़िट करिएगा। इनके चैनल का नाम थिंक अबाउट प्लांट है। इनके चैनल का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां से इनके चैनल पर आसानी से विज़िट कर पाएंगे। और हाँ, इनके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।